पिछले दो तीन दिन से सभी लोगों में बहुत शेक है और प्रश्ण है कि फॉर्म अगर बरना है तो मेरे पास रेशन कार्ड नहीं है तो क्या करूं बोलके पूछ रहें मैं एकी डाउट आपको क्लियर करूंगी अगर आपके फामली में अगर मा बेटा बाप बाप और दो बेटे को और रेशन का रहें लेकिन ये दोनों बेटों के इस दस साल में शादी हो गई उनके लिए उनको वाइफ आ गई और उनको बच्चे भी पैदा हो गए तो इनका इडिशन अभी नहीं हुआ तो क्या करें अगर आप सब पूरा फैमिली मेंबर्स खांदान पूरा एक ही गर में एक ही डोर नमबर में रहे तो एक ही अप्लिकेशन फॉर्म बस से ऐसा नहीं है अगर बेटा बहु और बच्चे दोनों सप्रेट सप्रेट गरों में रहे रह लाइसे में बहुत मिलें यह सब बंदरए नहीं हम और आपके इस फॉर्म में आप निया रिइंग श हमार फर्जिय अभी तकतर गाइडलैन सब Oh कुई सी को भी नए पता ये केवल रेवन्त्रेटी साब को पता है अभी तक गाइडलाइन बाहर नहीं आए गाइडलाइन्स क्या है ये पूरा बर्द देने के बाद ये पूरा ऑफिसरों के पास जाके ये ऑफिसर स्कूटनी करके आपके गर को फिर वॉलेंटिर्स आके आप के पास आप के घर में अजरी पैंशन हरी है और कोई हैंडी काप पैंशन और सिंगल विमेन पैंशन हो ऐसा कुछिंट पैंशन हरी है तो", ये तोो तोजन फा घ rende चालू है अगर देते हैं कि नहीं देते ये को भी नए पता फार once घयने रुपीस सबसेडी देते बोले जै टोहार टूहबन इस यूनिट करेंट फ्री देते बोलें हे गालें आपने के बाद यह devo बर्क भूस को पता है और इसमें जो बरते तब आपका address, आदर का address और आपका mobile number सही लिखिए और permanent वाला लिखिए बस वही काफिए यह जो बात नहीं है कितने मेने रखते, क्यूं देते, कैसे देते, कपको देते, किसको देते, क्यूं नहीं देते, यह सब किसी को नहीं मालूम सिर्फ application form देके बर के यहां सब भी कर दीजिए.